दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपके प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOVnews पे। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों कांग्रेस नेता का बड़ा बयान, कहा जरूरत पड़ने पर BJP से जरूर हाथ मिलाएंगे मुसलमान। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव के एग्जिट पोल के नतीजे आने के बाद से सियासी सरगर्मियां उफान पर हैं। एक तरफ जहां भारतीय जनता पार्टी वाले नेतृत्व नेता एग्जिट पोल के नतीजों पर जनता की आवाज बन रहे हैं, तो वहीं विपक्षी पार्टियां नतीजों का इंतजार करना बेहतर विकल्प मानती है। इसी बीच कर्नाटक कांग्रेस के वरिष्ठ नेता रोशन बेग ने एग्जिट पोल में अपनी पार्टी के खराब प्रदर्शन के अनुसार मद्देनजर पार्टी छोड़ने के संकेत दे दिए हैं। ऐसा होता है यह कांग्रेस के लिए बड़ा झटका होगा। आपको बता दें कि रिपोर्ट के मुताबिक बेग ने राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनडीए के सरकार में लौटने की स्थिति से मुसलमान समुदाय से समझौते करने का निर्देश भी दे दिया है। बेग ने कहा है कि यदि एनडीए सरकार में लौटता है तो मैं विनम्रता से मुस्लिम भाइयों से अनुरोध करता हूं कि वे परिस्थिति से समझौता करें। यह पूछे जाने पर कि क्या इसका मतलब मुसलमानों को BJP में हाथ मिला लेना चाहिए, तो बेग ने कहा है कि जरूरत पड़ती है तो हम जरूर करेंगे। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि कांग्रेस में राज्य ने सिर्फ एक मुसलमान को टिकट दिया है। बेग ने अपनी बात साफ करते हुए कहा है कि यदि जरूरत पड़ती है तो मुसलमानों को हाथ जरूर मिला लेना चाहिए, हमें किसी एक पार्टी का वफादार नहीं बने रहना चाहिए। कर्नाटक में मुसलमानों के साथ क्या हुआ, कांग्रेस ने सिर्फ एक टिकट दिया। यह पूछे जाने पर कि क्या वह आने वाले दिनों में कांग्रेस छोड़ने का निर्णय लेंगे, बेग ने कहा है कि यदि जरूरत पड़ी तो हम जरूर करेंगे। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर दोस्तों, भारत में लोकसभा चुनाव के नतीजों के एग्जिट पोल जारी हो चुके हैं, जिसमें से मोदी सरकार बनने की आशंका जताई जा रही है। दोस्तों यदि बात करें इंडोनेशिया में, तो इंडोनेशिया के राष्ट्रपति जोको विडोडो ने फिर दोबारा अपने कार्यकाल के लिए उनका पूरा फाइनल रिजल्ट आ चुका है, चुनाव आयोग का कहना है। दोस्तों इंडोनेशिया के जोको विडोडो ने राष्ट्रपति के रूप में दूसरा कार्यकाल हासिल कर लिया है। चुनाव आयोग ने कहा है कि उनके अपने प्रतिद्वंदी पूर्व जनरल प्रबोवो सुबियांतो को पचपन दशमलव पांच प्रतिशत से लेकर के चौवालीस दशमलव पांच प्रतिशत के अंतर से हराया है। विडोडो ने दुनिया के सबसे तीसरे बड़े लोकतांत्रिक के कुल एक सौ चौवन मिलियन वोट में से पचासी मिलियन वोट हासिल किए। आपको बता दें कि राष्ट्रपति विडोडो को ने राजधानी जकार्ता में मतदान किया, वहीं उसके प्रतिद्वंदी प्रबोवो सुबियांतो ने बोगोर प्रांत में मतदान किया। विडोडो ने इस चुनाव के प्रबल दावेदार माने जा रहे थे। उनकी उम्मीद जताई थी कि वह अगले पांच साल के लिए चुनाव फिर से जीत जाएंगे। इस बार चुनाव प्रचार में इंडोनेशिया में धार्मिक मुद्दे काफी हावी रहे। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, लोकसभा चुनाव 2019 में नतीजों से पहले विपक्षी दलों से बैठक करेंगे, वीवीपैट के मुद्दे पर जाएंगे चुनाव आयोग। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव के नतीजे आने से ठीक दो दिन पहले कांग्रेस और दूसरे प्रमुख विपक्षी दलों के नेता आज बैठक करेंगे। इस बैठक में मौजूदा राजनीतिक हालात और सरकार बनाने के दावे के लिए गैर एनडीए गठबंधन बनाने की संभावना पर चर्चा होगी। साथ साथ ही सभी पार्टियां चुनाव आयोग जाएगी और वीवीपैट और ईवीएम मशीन के मिलान के अंतर होने पर दोबारा काउंटिंग की मांग की जाएगी। विपक्ष को एकजुट करने के प्रयास के तहत आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री और तेलुगु देशम पार्टी के नेता एन चंद्रबाबू नायडू ने मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के साथ उनके कोलकाता स्थित आवास पर बैठक की है। त्रिशंकु परिणाम की स्थिति में केंद्र में गैर BJP सरकार बनाने की संभावना पर उन्होंने चर्चा की है। आपको बता दें कि नायडू ने कहा है कि महागठबंधन की भविष्य की रणनीति पर ममता बनर्जी के साथ उन्होंने 45 मिनट तक बातचीत की, जिस दौरान उन्हें कांग्रेस के समर्थन से क्षेत्रीय दलों के साथ गैर BJP सरकार बनाने की संभावना पर गुफ्तगू की गई। एक सूत्र का कहना है कि बैठक में फैसला लिया गया कि 23 मई को चुनाव परिणाम आने के बाद त्रिशंकु परिणाम की स्थिति में महागठबंधन के अन्य भागीदारों को विस्तृत करने की चर्चा की जाएगी। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि विपक्ष की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया है कि हर विधानसभा क्षेत्र के तहत आने वाले किन्हीं पांच बूथों पर वीवीपैट पर्चियों पर मिलान किया जाए। हालांकि कांग्रेस और कई अन्य विपक्षी नेता लगातार यह मांग उठा रहे हैं कि कम से कम पचास फीसदी वीवीपैट पर्चियों का मिलान किया जाए। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, विराट के मुख्य अस्त्र पर दुनिया की नजर, डब्ल्यूसी में पलट सकता है पासा। जी हां दोस्तों, आईसीसी वर्ल्ड कप शुरू होने के अब कुछ ही दिन बचा हुआ है। सभी की नजरें खिताब के प्रबल दावेदार भारत और उसके अनुभवी विकेटकीपर महेंद्र सिंह धोनी पर लगी हुई है। धोनी का यह आखिरी वर्ल्ड कप है और क्रिकेट के पंडितों का मानना है कि धोनी टूर्नामेंट में कप्तान विराट कोहली के लिए एक मुख्य अस्त्र साबित होंगे। वर्ल्ड कप का आधिकारिक प्रशासन स्पोर्ट्स ने नए शो फाफ पंद्रह में भारतीय टीम के प्रत्येक क्रिकेटरों का एक नजर डाला है। न्यूजीलैंड के पूर्व क्रिकेटर ब्रेनर मैक्सवेल ने इस शो में कहा है कि धोनी भारतीय टीम के लिए अनमोल है। उनके पास खेल के लिए एक सोच के साथ साथ उनके दिमाग में एक खाका भी होता है। जब वह क्रीज पर जाते हैं और मैच को पूरी तरीके से पढ़ लेते हैं तो फिर विपक्षी टीम को हमेशा दबाव में रखते हैं। उनकी फिटनेस बहुत अच्छी है और हाल के दिनों में उन्हें गेंद को अच्छी सीमा को भी पार कर लिया है। इंग्लैंड के पूर्व बल्लेबाज केविन पीटरसन ने धोनी की हालिया फॉर्म को लेकर के कहा है कि उनकी शांति उन्हें इस बात को परखने की क्षमता देती है कि उनके सामने क्या है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वह किस स्थिति में है। उन्होंने कहा है कि इस साल IPL में सबसे अच्छी बात धोनी की बल्लेबाजी का पुनर्जन्म देखने को मिला। उन्होंने गेंदबाजों पर कई आक्रमण भी किए। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, प्रियंका गांधी के कार्यकर्ताओं से एग्जिट पोल पर ध्यान न देने की अपील, कहा मतगणना केंद्र पर डटे रहे। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव के मतदान के बाद एग्जिट पोल के नतीजे BJP नीत एनडीए के केंद्र में दोबारा सरकार बनने के संकेत मिल रहे हैं, जिसके बाद कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने पार्टी कार्यकर्ताओं को एग्जिट पोल पर ध्यान न देने की अपील की है। प्रियंका गांधी ने कांग्रेस कार्यकर्ताओं से कहा है कि वे अफवाहों और एग्जिट पोल पर ध्यान न दें। साथ ही उन्होंने कार्यकर्ताओं से कहा है कि वे स्टंट रूम और मतगणना केंद्र पर डटे रहे। कार्यकर्ताओं को जारी ऑडियो संदेश में उन्होंने कहा है कि आप लोग अफवाहों और एग्जिट पोल पर ध्यान मत दीजिए, यह अफवाहें आपका हौसला तोड़ने के लिए फैलाई जा रही है। इस बीच अपनी सावधानी और सभी महत्वपूर्ण बना देती है। स्टंट रूम और मतदान केंद्र पर डटे रहे और आप चौकन्ना रहिए। उन्होंने कहा है कि हमें पूरी उम्मीद है कि हमारी और आपकी मेहनत का फल जरूर मिलेगा। आपको बता दें कि 19 मई को आए तकरीबन सभी प्रमुख एग्जिट पोल में एनडीए को बहुमत मिलने का अनुमान लगाया गया है। एनडीए को 300 से ज्यादा सीटों के साथ एक बार फिर से केंद्र में सरकार बनाने के संकेत एग्जिट पोल ने दिए हैं। एग्जिट पोल पर नजर दौड़ाई जाए तो इस बार के लोकसभा चुनाव में आज तक एक्सिस माइंड्स के मुताबिक एनडीए की सरकार आती हुई दिखाई दे रही है। एनडीए को करीबन 300 से ज्यादा सीटें मिलती दिखाई दे रही है। वहीं यूपीए को 100 का आंकड़ा भी पार करना मुश्किल नजर आ रहा है। आज तक एक्सिस माइंड्स के एग्जिट पोल के मुताबिक BJP नीत एनडीए को तीन सौ उनचालीस से लेकर के तीन सौ पैंसठ सीटें मिल सकती है।
बात करें कांग्रेस की तो 77 से लेकर के 108 सीटें मिलने का अनुमान बताया जा रहा है। वहीं सपा बसपा गठबंधन को 10 से लेकर के 16 सीटें मिल सकती है, जबकि अन्य के खाते में 60 से लेकर के 70 सीटें मिलने का अनुमान बताया जा रहा है। आपको बता दें कि सात चरणों के हुए मतदान पर कुल 542 सीटों पर वोट डाले गए थे, जिसकी मतगणना 23 मई को होने वाली है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, चुनाव खत्म होते ही डीटीएच बॉक्स से गायब हो गया नमो टीवी, चुपके से आया था, खामोशी से चला गया। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव के दौरान आपने टीवी स्क्रीन पर नजर आने वाला नमो टीवी अब गायब हो गया है। जितने रहस्यमय तरीके से यह टीवी चैनल आपके सेटअप बॉक्स में आया था, उतने ही चुपके और रहस्यमय तरीके से डीटीएच प्लेटफॉर्म से यह गायब हो गया है। 26 मार्च को लोकसभा चुनाव होने के कुछ दिन पहले से ही जब लोग अपने टीवी चैनल को नमो टीवी देखे तो वो चौंक गए। इस चैनल पर पहले तो कोई विज्ञापन नहीं दिखाया था और न ही दर्शकों को किसी तरीके की सूचना दी गई थी। एक दिन अचानक उसने अपने डीटीएच बॉक्स पर प्रधानमंत्री मोदी के भाषण और इंटरव्यू और कार्यक्रम को देखने पर आप लोग हैरान हो गए। जब विपक्षी के नेताओं ने इस चैनल की जानकारी हुई तो उन्होंने हंगामा किया। rahul गांधी समेत कई नेताओं को सूचना प्रसारण मंत्रालय से सवाल पूछा कि क्या आखिरी मामला क्या है। जी हां दोस्तों, आखिरी नियमों को दरकिनार करने पर इस चैनल ने प्रसारण की अनुमति किस तरीके से दे दी, विपक्ष के इस चैनल को लेकर के सरकार का प्रोपेगेंडा मशीन करार दिया है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि सूचना प्रसारण मंत्रालय ने कहा है कि यह एक रजिस्टर्ड चैनल नहीं है और इसे ऑन एयर करने की परमिशन की जरूरत नहीं है। इस चैनल को लेकर के चुनाव आयोग और सूचना प्रसारण मंत्रालय विपक्ष के हमले का सामना करता रहा है। कांग्रेस की आपत्ति के बाद चुनाव आयोग के निर्देश जारी कर नमो टीवी के सभी कंटेंट को तुरंत प्रभाव से हटाने को कहा गया है। तो इलेक्शन कमीशन ने निर्देश दिया कि बिना एक कमेटी के मंजूरी के नमो टीवी पर कोई कंटेंट नहीं दिखाया जाए। जी दोस्तों, आपको बता दें कि कांग्रेस अध्यक्ष rahul गांधी ने भी चुनाव खत्म होने के बाद एक ट्वीट करके नमो टीवी की चर्चा की थी और कहा था कि चुनाव आयोग नमो टीवी का प्रसारण देखने पर चुप क्यों है। आपको बता दें कि नमो टीवी का प्रसारण बंद होने को चुनाव खत्म होने से जोड़ करके देखा जा रहा है। माना जा रहा है कि चुनाव खत्म होते ही नमो टीवी का उद्देश्य पूरा हो गया और इस पर अब खर्च करना बेकार है, इसीलिए चैनल जितने रहस्यमय तरीके से प्रकट हुआ था उतने ही रहस्यमय तरीके से गायब भी हो गया। दोस्तों, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, rahul गांधी ने उठाए थे इलेक्शन कमीशन पर सवाल। प्रणब मुखर्जी बोले आयोग ने शानदार तरीके से कराए चुनाव। जी हां दोस्तों, पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने चुनाव आयोग से की सराहना करते हुए कहा है कि 2019 का लोकसभा चुनाव शानदार तरीके से संपन्न हुआ है। प्रणब मुखर्जी ने यह बयान ऐसे समय में दिया जब विपक्षी दल लगातार चुनाव आयोग के निशाना बना रहे हैं। प्रणब मुखर्जी ने एक किताब के विमोचन में कहा है कि पहले चुनाव सुकुमार सेन के समय में लेकर के अब मौजूदा आयुक्तों संस्था से अच्छे काम किए हैं। उन्होंने कहा है कि कार्यपालिका तीनों आयुक्तों को नियुक्ति करती है और वे काम अच्छे तरीके से कर रहे हैं। उन्होंने कहा है कि आप उनकी आलोचना नहीं कर सकते हैं, यह चुनाव का सही रवैया है। आपको बता दें कि मुखर्जी ने सोनिया सिंह की पुस्तक divided India through the their eyes के विमोचन में कहा है कि यदि लोकतंत्र सफल हुआ, यह मुख्यतः सुकुमार सेन से लेकर के मौजूदा चुनाव आयुक्त द्वारा अच्छे से चुनाव संपन्न कराने के कारण हुआ। प्रणब मुखर्जी की इस टिप्पणी से एक दिन पहले कांग्रेस के अध्यक्ष rahul गांधी ने आरोप लगाया था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के समक्ष चुनाव आयोग का आत्मसमर्पण स्वाभाविक है और चुनाव आयोग अब निष्पक्ष या सम्मानित नहीं रह गया है। विपक्षी दल चुनाव आयोग के कथित तौर पर भाजपा के प्रति झुकाव रखने को लेकर के आयोग की आलोचना कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, शिवराज सिंह चौहान बोले अब खुद इस्तीफा देते मुख्यमंत्री कमलनाथ। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव के एग्जिट पोल के नतीजे आए सामने तो मध्य प्रदेश की कमलनाथ सरकार पर सामत आ गई है। पहले तो नेता प्रतिपक्ष के राज्यपाल को चिट्ठी लिखने की धमकी दे रहे थे, अब BJP खुलकर के मैदान में आ गई है। इसी कड़ी में अब पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भी कमलनाथ सरकार पर हमला बोला है और मुख्यमंत्री का इस्तीफा मांगा है। इंदौर पहुंचे शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि पूरे प्रदेश में कांग्रेस हार रही है, इसलिए मंत्रियों को खुद करके कमलनाथ को इस्तीफा दे देना चाहिए।